अस्सलाम वालेकुम। आज हम islamiat के नेक्स्ट MCQ सॉल्व करते हैं। islamiat हर एक एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, PPSC, Fpsc, fiA। अब जो फूड इंस्पेक्टर के, फूड ग्रेन के और बहुत सी जॉब्स थी फूड की जिनके अब एग्ज़ाम होने वाले हैं, उनके लिए भी islamiat मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट इंशाअल्लाह ताला जल्द ही एजुकेटर्स की जॉब आ जाएंगी, उनके लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये फोर क्लास की islamiat है, बट इसके अंदर बेसिक है। कभी कभी PPSC के एग्ज़ाम में बेसिक क्वेश्चन भी आ जाते हैं islamiat के। तो islamiat के तीन से चार अगर MCQs किसी भी एग्ज़ाम में आते हैं तो आप लोग ये वीडियो मस्ट वॉच करें। इसका हम आज का जो टॉपिक है इसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एज है, आप लोगों ने इसकी एज याद कर लेनी, 175 है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दो शादियाँ की। जो पहली शादी हुई थी वो सारा से हुई थी। पहली शादी किससे हुई थी? सारा से हुई थी। और सारा ने ही अपनी लोंडी हाजरा के साथ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दूसरी शादी कर दी थी। ठीक है, ये दोनों याद कर लेने। सारा ने ही अपनी, सारा ने ही दूसरी शादी कर दी थी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अपनी लोंडी हाजरा के साथ। अब हम इसका पहला MCQs देखते हैं कि इसका पहला MCQs है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए इराक़ में। अब नेक्स्ट MCQs दो तरह से बन सकता है कि इराक़ के किस शहर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, या हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उर में पैदा हुए थे तो उनके लोग किन की पूजा करते थे। तो अब ये देखें, अब दोनों MCQs इसमें पूछे हुए हैं। अब इसमें जो पूछा हुआ है कि उर के लोग किसकी पूजा करते थे, बुतों की पूजा करते थे। और जब जिन बुतों की पूजा करते थे उनकी तादाद थी 360, ये भी याद कर लेना है कितने बुत थे, 360। नेक्स्ट है कहते इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में इराक़ के लोग इबादत करते थे सूरज, चांद और सितारे की, इन तीनों की इबादत करते थे। इराक़ पर हुक्मरान था नमरूद। पहली मर्तबा किस पैगंबर ने बुत तोड़े? पहली मर्तबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुत तोड़े थे। और इसकी बुत तोड़ने की सज़ा आपको ये दी गई थी कि आपको आग में डाल दिया गया था, आप 40 दिन तक आग में रहे थे। ये दिन याद कर लेने। नेक्स्ट देखते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाल दिया गया था आग में और कितने तक? 40 दिन तक। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इराक़ से हिजरत करके गए फ़लस्तीन। खलीलुल्लाह किसका लक़ब है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ईजाद की कंघी। नेक्स्ट करते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हिजरत की थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मक्का या बक्का, बक्का जो है मक्का का पुराना नाम है, तो आप लोगों ने दोनों याद कर लेने। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पहली बीवी थी सारा। नेक्स्ट करते हैं कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बेटे थे, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बेटे थे हाजरा के, जो हज़रत सारा की क्या थी, लोंडी थी। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालदा का क्या नाम है? हाजरा। हज़रत इसहाक के दूसरे, हज़रत इसहाक हज़रत इब्राहीम के दूसरे बेटे थे और इनकी वालदा का नाम था सारा। पहले बेटे जो थे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम वो हाजरा के बेटे थे और जो हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम थे वो सारा के बेटे थे। हज़रत इसहाक़ की पैदाइश के वक्त हज़रत सारा की उम्र थी नब्बे साल और हज़रत इब्राहीम की उम्र थी सौ साल। ये दोनों याद कर लेना है। नेक्स्ट देखते हैं कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त हज़रत इब्राहीम की उम्र थी एटी सिक्स ईयर। नेक्स्ट है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर कुल सहीफ़े नाज़िल हुए नौ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी सारा किसकी बहन थी? सारा किसकी बहन थी? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की। नेक्स्ट है कि अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की जगह किस जानवर को भेजा गया? अल्लाह ताला का हुक्म हुआ था कि हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान कर दें। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान किया तो उसकी जगह पे एक मेंढा आ गया था, ठीक है। और हम इसकी याद में क्या मनाते हैं? बकरा ईद मनाते हैं। तो आज हमने जो टॉपिक कवर किया वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। ये हर एक एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इनके एम सी क्यू तो याद करने वाले हैं वो ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में कितने दिन तक उनकी उसकी कौम ने डाला? चालीस दिन के लिए। और इन्होंने दो शादियाँ की थी। पहली बीवी का नाम सारा था, दूसरी बीवी का नाम क्या था? हाजरा। जो सारा से बेटा हुआ था उसका नाम क्या था? इसहाक। और जो हाजरा से बेटा हुआ था उनका नाम क्या था? हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की याद में हम क्या मनाते हैं? कुर्बानी। ये याद कर लेना है आप लोगों ने, ठीक है। और दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट एम सी क्यू जो हर एक मैंने बहुत सारे पेपरों में देखा है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम कितने बुतों की पूजा करती थी। ये ऐसे भी पूछा जा सकता है कि खाना काबा में कितने बुत रखे हुए थे, तीन सौ साठ। तो ये डिफरेंट डिफरेंट उससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो आप लोगों ने इनको अच्छे से याद कर लेना है। इंशाअल्लाह ताला कल से हम नेक्स्ट इसके एम सी क्यू सॉल्व करेंगे। अब हम ये डेली बेसिस पे इसके एम सी क्यूज़ करते रहेंगे, तो आप लोग इन एम सी क्यूज़ को अच्छे से करें। islamiat मैं बार बार कह रही हूँ, islamiat हो गई, उर्दू हो गई, मैथ, ये हर एक एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होती है। अगर बेसिक मैथ की आप लोगों ने तैयारी करनी है वो भी मैंने आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया डाटा, तो आप लोग उनको भी एक बार वॉच लाजमी कर लें। बेसिक मैथ ही है, डेली करते रहें, दो कर लें, चार कर लें, उनकी प्रैक्टिस करें। मैथ आप लोगों को तब आएगी जब आप उनकी प्रैक्टिस करेंगे, वैसे आप लोगों को मैथ नहीं आएगी। islamiat को यह है कि एक बार आप लोग रीड कर लेते हैं, इनके नोट्स बना लेते हैं। अभी देखें कुरान मजीद में जो पच्चीस नबियों का जिक्र आया, इनके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट के नोट्स बना लें। इंशाअल्लाह ताला जैसे ये एजुकेटर्स की तैयारी कंप्लीट हो जाएगी ना, मतलब अभी मैंने मैथ की है, islamiat, उसके बाद कोई और बुक हम स्टार्ट करेंगे, तो उसके बाद जो पच्चीस नबियों का कुरान मजीद में जिक्र आया उनकी मैं एक सीरीज स्टार्ट करूँगी। अभी तो हमने islamiat की स्टार्ट की हुई है।